नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आपने इकाई दो अभ्यास के सभी प्रश्न अपनी पक्की कापी में लिख लिए होंगे। अब स्वाध्याय लिखना है। स्वाध्याय का प्रश्न पहला और दूसरा मैं लिखकर फोटो भेज रही हूँ, आप उसमें से देखकर लिख लेना। प्रश्न तीसरा और चौथा समझा देती हूँ, आप अपने आप लिख लेना, बराबर है। प्रश्न तीसरा, उचित विकल्प के सामने गोला कीजिए। तो गोला दिया गया है, आपको गोला भरना है, मानी खाली जो वर्तुल है उसको आपको भरना है। तो आपको प्रश्न भी लिखने हैं, उसके सभी विकल्प भी लिखने हैं और सही विकल्प के सामने पूरा विकल्प उसको भरना है, बराबर है। आप अपने आप लिख लेना, मैं उत्तर नहीं बोल रही हूँ, आपको इसके उत्तर मालूम है, बराबर है। अब प्रश्न चार, कोष्टक में से शब्दों को चुनकर समानार्थी शब्दों की जोड़ बनाइए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए। आपको क्या करना है, सूचना लिखकर सभी शब्द जो दिए गए हैं उसी प्रकार से लिखना है। एक बार शब्द सभी कोष्टक बनाकर लिख लिए, फिर उन कोष्टक में से आपको समानार्थी शब्द चुनना है। मैं आपको एक बार बोल देती हूँ, आप समझ जाएंगे। फिर सभी शब्दों के वाक्य बनाने हैं, याद रहे सभी के वाक्य बनाने हैं। तो कामयाबी, इसका समानार्थी सफल शब्द है सफलता, बराबर है। जांच, इसका समानार्थी शब्द है परीक्षण। ख्याल, इसका समानार्थी शब्द है विचार। अमीर, इसका समानार्थी शब्द है धनवान। विख्यात, इसका समानार्थी शब्द है प्रसिद्ध। नुकसान, इसका समानार्थी शब्द है हानि, बराबर है। इनमें ही दिए गए हैं, मैंने समानार्थी शब्द आपको ढूंढ कर दिए हैं। आपको क्या करना है, तो इन सभी शब्दों को पहले लिखना है, फिर समानार्थी शब्द का जोड़ बनाना है, फिर दोनों के वाक्य लिखने हैं, बराबर है। यानी सभी शब्दों के बारह वाक्य आपको लिखने हैं। वाक्य अपने आप लिखोगे तो भी चलेगा, इकाई में से कहीं देखकर लिखोगे तो भी चलेगा, किंतु एक ध्यान रहे सभी वाक्य अलग अलग होने चाहिए, एक समान वाक्य नहीं लिखने हैं, बराबर है। अब प्रश्न चार पूरा होने के बाद वाक्य व्याकरण लिखकर फोटो भेज रही हूँ, यह भी लिख लेना, बराबर है। भाषा सज्जता लिखना लिखनी नहीं है, क्यों? क्योंकि हमने यही भाषा सज्जता इकाई एक के बाद लिख ली है, इसलिए भाषा सज्जता नहीं लिखनी है, सिर्फ स्वाध्याय और व्याकरण लिखना है, बराबर है।